राहू आपके आठमे घर में बैठा है भाई साब लक्षमी तो नजर भी उठा कर नहीं देखेगी सब पता है सब पता है मुझे तुम्हारे चेरे को देखके सब कुछ जान चुका हूँ चेरे पे तो राज ही हो गए लेकिन दूर जा रहे हैं यहां आने के बाद बहुत सारे लोगों ने अपनी जिन्दगी के जीने का रास्ता पदल दिया और वो उनके लिए फायद्यमंद्रा और उसकी वज़े है नाम में बदला तो मैं तुम्हें एक अच्छा नाम दूँगा और उसकी वज़े से लक्षमी धड़ा-धड़ धड़ा-धड़ आती चली जाएगी आप मुझे नाम मत दीजिए मैंने एक नया नाम रखा है वो सूट होगा या नहीं ये बताईए तो तुमने अपना नाम खुदी बदल दिया पर एक बात तो बताओ कि क्या वो नाम तुम्हें सूट कर रहा है बताओ नाम क्या रखा हुआ ए भाग ड्याम क्या सक हो पागता है हुआ हुआ है जह है ज critically आप एक धर तुम्हें एक क Give You Second जो पुजा हो अब हुआ है अब है अब है यह एफ यह स्वीट यह जो खेला रहा है अभी अभी मुझे केस मिला है इसलिए मैं तुम्हें इन स्वीट खेला रहा है कुंग्राचिलेशन्स मैं आदालत से यह दर्ख्वास्त कर रहा हूँ कि इस बावत जो भी सही निरड़े हैं वो लिया जाए। सारे डिटेल्स इसमें हैं मेलार्ट। वहां के पुजारी हैं और उनकी अच्छी कमाई हो जाती है। अबजेक्शन सस्टेंड। तरह उस जगा पर आपका भी कोई हक नहीं है। आपको भिकरियों के बारे में जो कहा गया था ना वो एक्जम्पल के तौर पे कहा गया था। लेकिन फैन के नीचे रहेंगे तो उसका अनुभात जादा करेंगे। इसलिए उनका दावा खारिज किया जाता है। नेक्स्ट केस। यह क्या है भाई। जंडू बम में सर। किसका। लॉयर विजे कुमार का केस है। शुरू कीजिये। Your Honor, मेरे क्लाइन को इस कड़गरे में खड़े होने की अनुमती दी जाए। यह देखकर तो बात किया करो। वो अलेड़ी आ चुका है। ओ आ गया क्या। भगवत गीता की शपतली जाती है। यह तुम क्या कर रहे हो। यह भगवत गीता, कुरान, बाइबल, सारे के सारे एप मैंने मोबाइल में लगा रखे हैं। आप देख सकते हैं। तुम शपतलो भई। मैं सच कहूँगा, सच के अलावा कुछ नहीं कहूँगा। तो फिर चलो भई, शुरू हो जाओ। जस साब, उस दिन क्या हुआ था कि सर, चीटिंग केस है सर। किसने किया है। खरुआ पिक्चर वालोनी सर। करुआ पाट्टू, कब आएगा, कब आएगा यह सोचके, वो भी एंड हो गया सर। आखिर में मेरे दादा की जान और उनका पैसा, दोनों चले गया सर। कितना पैसा। कोल मिला के 360 रुपे सर। ओ, 360 रुपे मतलब 360 धारा में केस करता हूँ यही मेरे क्लाइन की समस्या है आप धारा 360 या कोई बढ़िया सी धारा लगा कर हमारे क्लाइन को निया दिला दीजे। सक्षन 360 में? हाँ यह रुणर इसके लिए मैं कोई फैसला नहीं सुना सकता 360 रुपे देता हूँ, लोगे क्या? सर, ऐसे नहीं सर मेरे दादा की च्छा अरे, तू चुपरा वार्क आउट होगा ना? ठीक है सर सर, आप नहीं जानते हैं, 360 रुपे नहीं थी करोड रुपीज तीन करोड रुपे? यस यूर अनर यह 360 रुपे लगाकर फिल्म देखने के बजाए रेस कोस्ट में जाकर जौकी के उपर बेट लगाता तो आज इसकी यह हलत नहीं होती दीस लाक रुपे मिलते ही से अगर वो दीस लाक रुपे लेकर लिंक रोड पर कोई बिजनस करता तो आप जानते हैं कि वहाँ पर मेट्रो रेल आ रही है तो क्या फाइदा होता आपको पताईए आज उसकी कीमती इन करोन रुपे हो जाती सुनो इसकी प्राब्लम करवा पार्ट टू है पैसा नहीं है आपसिल्यूटली सार वह तीन करोन रुपे मेरे क्लाइन को मिला थो यह खुदी फिल्म बना देगा सार और आपको भी एक करेक्टर मिलेगा सार सुनो पुरिस्वाले इसके कस्टडी मेले जाओ और अंदर डाल दो और तुमें सारु रुपे का दंड कर आओ मैं चोट दीजे सार मैं पॉट के दरा मूरती मिलेखुगा मैं सुप्रीम कॉट जाओ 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 आरया आरया यह अरया अरया कितना भी उठाओ यह उठता नहीं है हमेशास अपने देखता रहता है कपड़ी भी ने हीटाँगे है है और चारा बेटा पैसों की आवाज सुनकर तुरंथी उड़ जादें पैसा-पैसा जब देखो पैसा-पैसा जल्दी से तयार हो जाओ कोड़ जाने का टाईम हो रहा है अर्या नाम से मुझे मत मुकरना मैंने अपना नाम बदल दिया है तो मुझे उसी नाम से बुलाना नाम बदलने से पैसा तुम्हारे पास दोड़कर नहीं आएगा, मेहनत करके इमानदारी से पैसा कमाओ, इतने सालों मेहनत की आश्रम में काम किया, कितनी मेहनत की तब जाके तुम्हें लौर बना पाई हूँ, और एक तुम हो जो बिना मेहनत के पैसे चाहते हो, आ, बना दि कियो, आएग दो पैसा होतो हिजट है, occasionally बना दो हिज़त नहीं हुआा हाँ, तुम्हे हमारे आश्रम के तुम्हें काश्रम के केस को लड़ना ही पड़ेगा, जो पेसे नहीं पेसा नहीं मिलेगा यह आज तुम लॉयर बनके खड़े हो ना यह सब कुछ उस आश्रम की वज़े से हमें करजा चुका नहीं होगा हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा तुम काम कर रही हो ना बस यही काफी है मुझे तंग मत करो हां मुझे पचास रुपए दो पेट्रोल लानना है गाड़ी में स्कूप कर भी स्टाट नहीं हो रही है अरिया जट तुमारी गाड़ी में ब watch तुमा अरियो ने ज़िद्या को जों नहीं होगा एक कॉटर नहीं तुम्हें फुल बोडल दूगा लेकिन वो दिन जञूर आएका थोड़ा सा सी इंतवाइक ऐता है वो देखते एक लीगा बौने तक में जिनदा क्या हुआ कि वुरणे के जो इन्सान इंसानियत नहीं होती है लेकिन मनी में इंसानियत होती है वो दिन जरूर आएगा बस थोड़ा टाइम लगेगा लिके आएगा तुम चिंता क्यों करते हैं मैं तुम्हें आज आशिरवाद देदा हूँ शुभा मास तुम्हें आशिरवाद मिल गया ना यह स्कूटर एक ही कि में स्टार्ट होगी ओके चलो कि मारता है अज पिता परमाता मैंने आज उन्वाद दिया और तुने पूरा कर दिया सुरो मैंने एटियम काड आज जाम को कौटर लाना मा धुला ओके भाग हाँ मेले धनराज के भाई तिलक के अत्याचार का केस लड़ने वाले वकील नारायंड स्वामी एकार अक्सिदेंट में मारे गए जिससे तिलक और धनराज घबरा गए हैं कि उन्हें क्यों बेकार में उस लड़की से पंगा लिया अब क्या करें वो लॉयर तो मर गया है इस केस का फैसला क्या होगा कुछ नहीं पता और मेरे पॉलिटिकल केरियर का भी पताने क्या होगा आप चिंता मत कीजिए इस केस को मैं टेक ओर कर रहा हूँ तुम जी आँ सर आपके लॉयर का फॉर्स असिस्टंट मैं ही हूँ तुम इस केस को हैंडल करोगे तुमारे जैसे जूनियर लॉयर पे मैं भरोसा नहीं करूँगा सर इस केस के बारे में मैंने उपर से नीचे तक स्टड़ी की है जानते हैं आप इसलिए मुझसे अच्छा डील करने वाला और कोई लॉयर आपको नहीं मिलेगा पॉइंट नमबर वन इस्टर आरिया सर प्लीज मैं चाहता हूं कि ये केस हम चीजए मुझे जो उन्हें 25 लाख रुपे देने हैं वो फिर मैं तुम्हें दे दूँ प्रोसीड यह ओनर देखिये मेरी जो क्लाइंट है मिस स्वाती एमेले धनराज जी की डील यू इंस्टिट्यूट में पढ़ाई करती है मेरिट से सीटली हुई पिछले साल फूरे कनाटक में से गौल मेडल जीच चुकी है मेरी क्लाइंट्स्वाती इसलिए उसे इसी कॉलेज में से सम्मानित भी किया जा चुका है पिछले साल वो मार्च 6 तारी को सम्मान देने वाले उस कॉलेज का वाइस प्रेसिडेंट रहे चुका है मिस्टर तिलग उस कॉलेज के प्रिंसिपल सदाशिप की वज़े से ही मेरी क्लाइन्ट स्वाती को ये स्कॉलर्शिप मिल पाई है यही कहकर उसे अपने घर ले गए थे इसके बाद वहाँ पर क्या हुआ ये हमारी क्लाइन्ट स्वाती के मूँ से उसका स्टेट्मेंट सुन लिचिए स्वाती को बलाओ स्वाती सुनो स्वाती जज के सामने उस दिन क्या क्या हुआ था सब सच सच बता दो उस दिन लेक्चर खत्म होने के बाद मैं घर जा रही थी, तब लेक्चरर सदार शिब ने आकर मुझसे कहा कि तिलक साब ने मुझे बुलाया है, उनके घर जाकर स्कॉलर्शिप सेंक्शन के बारे में बात करनी है, उनके घर गई तो तिलक घर में अकेले थी, उनका बेहेवि सेंक्शन 375 के अधार पर तिलक को सजा देकर मेरी क्लाइंट स्वाथी को पूरी तरह से न्याय दिया जाया बस यही विंती है मेरी याप से, तरस अल यूर्णर, डिफेंस कुछ गयना चाहेगा, यस यूर्णर, तुम्हारा नाम, स्वाथी, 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 स्वीट अबजेक्शन सस्टेंट, तुम्हारी उम्रे कितनी है, 19, 19, 19 हो तो लड़कियों का मन चंचल होता ही है, अबजेक्शन यूर्णर, यह क्या हो रहा है, यह क्या कर रहे है, इस केस से इसका क्या संबंद है, संबंद है, यूर्णर, अगर आप इजाज़त दें, तो मैं एक वीडियो आपको दिखा सकता हूँ, प्रोसीड, यूर्णर, वो वीडियो क्या है, क्या मैं भी देख सकती, अफकोर्स, यूर्णर, इस वीडियो में स्वाथी कॉलेज कल्चर प्रोग्राम में अपने फ्रेंश के साथ डांस कर रही है, इसका इस केस से क्या संबंद हो सकता मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था एक मिनिटों फून दीजिए अगर इस वीडियो को हम पूरी तरह गौर से देखते हैं तो लड़की किस तरह से डांस करती है यह आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा शीला की जवानी, चिकनी, चमिली के लिए मैं पर्मिशन मांगना चाहता हूँ आपसे आपको कोई अप्जेक्शन है क्या? नहीं सर पर्मिशन ग्रांटेड सदाशिव जी आप इस लड़की को जानते हैं क्या? जानता हूं सर, यह हमारे ही कॉलेज में पढ़ती है मार्च, साथ तारीक को आपने स्वाती को स्कॉलर्शिप मिलीगी ऐसा बोल कर तिलक के घर पे चलने की बात की थी? नहीं, मैं क्यों बोलू मैं? इस लड़की ने तिलक का नंबर दो ऐसा बोला था, मैंने नहीं दिया लेकिन साथ मार्च को इसना नंबर जबरदर्स्ती मागा, मैंने इसे दे दिया, तिलक बहुत अच्छा आद्मी है, कॉलेज में इस दड़की की हरकते अच्छी नहीं है आप क्या क्रॉस इग्जामिनेशन करेंगी? यस यॉनर प्रोसीड मिस्टर सदाशिव, आपने खुद तिलक का फोन नंबर दिया था, ये आपने कहा था, क्या ये बास सही है? मैं सच कहरी हूँ ना? जी मैडम यॉनर मार्च 7 तारिक को स्वाती की मोबाइल से तिलक को कोई भी फोन कॉल नहीं किया गया है रिकॉर्ड सब्मिट किये गये हैं, चाहे तो आप चार्च कर सकते हैं मैंने वह आपके टेबल पर रखवा दिये हैं और किसी मोबाइल से भी कर सकती है अगर आप पर्मिशन दे तो इस केस के संबन में मैं अपने मोबाइल फोन का इस्तिमाल करना चाहता हूँ सर पर्मिशन ग्रांटेड स्वाती तुम अपना फोन नंबर बताओ देखिए यॉर आउनर, ट्रू कॉलर में इसका नाम कॉल गल आ रहा है सो इस नंबर पर बहुत सारे लोगों ने कॉल किया होगा यॉर आउनर सब्मिट किये वे मेडिकल रिपोट के आधार पर क्या हुआ था माच साफ तारी को क्या हुआ था ये साफ साफ पता चल रहा है इसके और मेरे क्लाइन के बीच में इसकी सारी बाते जूटी है या आपको भी पता चल गया होगा इसलिए मेरे क्लाइन को न्याए दिलाने के लिए मैं आपसे विंती करता हूँ यॉर आउनर, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है नरी इनकी मैं तुमें कोई सचाहिए नहीं है यॉर आउनर मेरा यह कि इनकी जी है जज्मेंट विल बी आप्रिल फोर तिल दें पोड विल बी अजर्ण ट्राइब के ट्राइब करें। नमस्ते सर्, विजय, ललब सार, आपकी स्टाइल और आर्गुमेंट क्या करते है, सार सार, आपका किस हैंनल करने का स्टायल गॉसाम है सार, अकर आप चैंस देंगे तो आपका असिस्टेंट बन जाता हो हां मुझे असिस्टेंट नहीं बनाया तो क्या तुम्हारा बॉस बनकर रहूंगा मैं तुम्हे तुमसे बिल्कुल उमीद नहीं थी तुम इतने इंटेलिजेंट हो मैं समझ नहीं पाया था मैं सो इंप्रेस्ट एए चेकबुक लाओ सर नहीं सर अभी तक जज्जमेंट नहीं आया है तो अभी नहीं सर मिस्टर आर्या जज्जमेंट तो अब हमारे ही पक्ष में आएगा ये तो हमने भी डिसाइड कर लिया है ये लो मना तो नहीं करूंगा आपका मान रखनी के लिए मैं रख लिता हूं सर थैंक्यू जर तुमने अपनी इंटेलिजेंस दिखाई तुमने क्रियेट की एविडेंस और विटनेसेज वह सूपर अब चाहे कोई भी जज्ज क्यों नहों जज्जमेंट तो हमारे फिवर में आए अब इस अब आपके प्रेदर कल अम कोड़ मिलेंगे ओके अगरता हूं सर बाइए किसी का आउग्यूमेंट पेंडिंग है क्या नो आउग्यूमेंट यू आउनर डिफेंस नहीं यूर आउनर अभी तक नियाले के सामने पेश किये कर सबूतों और कवाहों को बड़े गौर से पढ़ने के बाद ये नियाले तिलक नाम के व्यक्ति को स्वाती नाम की लड़की के साथ उसकी इच्छा के विरुद्ध जाकर उसके साथ जबर्दस्ती पलातकार करने का जो आरोप है उस संबंध में अदालत में कोई ठोस सबूत नहीं पेश किये गए हैं और प्रॉसिक्यूशन का वकील भी साबित करने में विफल साबित हुआ इसी लिए ये अदालत तिलक नाम के व्यक्ति को बाइज़द बरी करती है और उसे निरापराद घोशित करती है कोर्ट इस एज़न्ट कल हमें तुम्हें जो देना है वो हम जरूर देंगे शाम को मिलते हैं तु कभी कुछ नहीं रह पाएगा कभी कुछ नहीं रहेगा तु मेरी बेटी बिल्कुल पवित्र है ये बात मैं अची तरह से चांदी हूँ तकली छेल रहे लोगों को नाय दि तुम अन्याय करने वालों का साथ दे रहे हो तुम जिंदगी में कभी कुछ नहीं रहोगे ये एक मा की बत दुआ है तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा तुम कभी कुछ नहीं रहोगे तुम्हारा भी यह हाल होगा तुमको मेरी बेटी की जगे रख कर देखो उसका मैं सही गलत यह तो नहीं जानता, मुझे चाहिए सिर्फ पैसा, जो पैसे हमें मिले हैं, उनसे हम मजे करेंगे एई, क्यूं अपना मूड आफ कर रही हो, कम लेट्स गो, पार्टी तुम ये केस कैसे जितके मेरी समझ में नहीं आ रहा है, सारे गवा तिलक के खराफ थे, लगता है तुमने मोटी फीस लिए इस बार, देखो मैं छोटा मोटा केस तो लेता हूं नहीं, मुझे एक बहुत ही अच्छा केस मिल गया है, ये बताओ तुम लोग लाइफ में कप सट एक्सक्यूज मी मेरे बास ने अपनी कंपनी का लीगल एडवाईजर तुम्हें बनाने का फैसला किया है, हमने देखा कि तुम उस केस को कितने प्यार से जीत गया है, अब ये वह चॉइस? सर माइ चॉइस तो से येस, कोई भी जॉब को मना कर सकता है, वही एक रिवाईजर ये लोग हमारा अद्रेस, तो कल शार्प तैर्शन अ क्लोग ऑफिस में हाजारे? शुर सर, थैंक यू, थैंक यू वर्यमच हाई, कना जॉइन विद यू? सर्वी अर्या, कॉन था है? चक्रवर्ती गूप अपनीज में मुझे जॉब को उफर मिला है वाउ, वेरी नाइस वीज, यू दू वोटाई से, ओके? और अर्या, यू वेट अ मिनिट, बॉस के आने से पले मैं तुमको सब कुछ बताता हूँ तुमारी हाइट भी अच्छी है और तुमारी वाइस भी अच्छी है बच्वन में तुमने काफी कॉंपलन पिया है क्या? नहीं सर, मैंने बूस्ट किया है बूस्ट? बूस्ट पिने से तुमारी वाइस एकदम मस्त हो गई है लेकिन मेरी वाइस चलो जाने दो वैसे आपके बाउस इतना लेट क्यू आते हैं लेकिन आज तो पांच मिंट अरली आ गए है इस वक्त तो हमारी आफिस की पार्किंग के अंदर होंगे हमारे बस फुल स्टाइल में स्मार्टली गाड़ी से उतरेंगे हैंड सैम मूं में सिगार और फिर स्टाइल से हाइ स्पीड वॉक हमारे बाउस की वॉकिंग स्टाइल इतनी शाननार है के आजू बाजू की जितनी भी लड़कियां होती ना वह जाती है फ्लैट और इस वक्त वो अंदर पहुंचने वाले हैं हम यह कहां गया हम यह बैट पे गया सर सर गुड मॉनिंग सर आपका वाई सर मुझे पता नहीं चला सर मुझे यहां है तीन मिनट हो गए हैं अब ज्यादा बखवास मत करो सर मेरा नाम आरिया है आयम चक्रबर्ती आयम यूर एफ का मतलब एफ का मतलब फ्रेंड ट्रीट मी अज यूर फ्रेंड मैं आय लाइक एफ वेरी मच इन माई लाइफ तुमारे जैसे बहुत सारे लोगों को जरूरत होती है दो एफ की एक फिनांस और दूसरा फीमेल यह दोनों हमारी कंपनी में आसानी से मिलेंगे सर मैं आपकी कंपनी का लेगल एडवाइजर हो मैं तुम्हें एक इंपॉर्टेंट केस देने वाला हूँ क्या केस है वो? वो केस तुम्हें देने से पहले, मैं तुम्हें एक टास्क दूँगा और तुम्हें पास करना होगा. हर टास्क में तुम्हें पैसे मिलते रहेंगे. You have two options. Are you in or out? Choice is yours. Of course, I am in, sir. पैसा जहां मिलता है, वहां मिन होती ही है. That's good. मैं तुम्हें दे रहा हूँ इस सम्राज्य का मंत्री पद और इसे समाल पाना इतना आसान काम नहीं है. तुम्हें मेरे साथ अगर काम करना है, तो दो एफ को भूलना पड़ेगा. Family and friends. तुम्हें मुझे पहली preference देनी पड़ेगी. मेरे बाद ही दूसरा कोई. वन मिनिट. सॉरी सर, घर से मेरी माँ फोन करके बार-बार मेरा सर खा रही है. Family और friends को छोड़ोगे, तो तुम्हें good F मिलेगा. इसेफ का मतलब? Future. ओके. तुम्हारे अकाउंट में advanced salary भेज़ दी जाएगी. Thank you, sir. You may go and have your F. इसेफ का मतलब fun? तुम्हें तुम्हारे पैलेट आस्क के बारे में साधू बता देगा. You may go now. Thank you, sir. पन कहता है, पन. Go! वाउ. What a man, Amrita. वो और उसकी lifestyle हम सोच भी नहीं सकते. अपने प्रधान मंत्री जी कहता है ना, कि अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे. हमारे तो पक्की अच्छे दिन आएंगे हैं. हम सेटल हो जाएंगे, Amrita. केस अटेंड करेंगे मैने की 10 लाग रुपे salary और रहने के लिए शूप पब बंगला मिलेगा. I'm so happy. Mr. Arya, ये केस उत्रा आसान नहीं है. Hello, मैं तुम्हें सब दीतिल में बताता हूँ. पता एक दिन क्या हुआ? Full, full speed से. मैं को, मैं को? मैं तुम्हें शादी करके पूरे तो ये सफार गया. Yes, sir. Moh, sir. मैं यहाँ बैठो ना? Не Tellbl1. कोई बात में बैड़ जा. मैं संच मैं, sir? मैं तो ने बहुत गलत समझा था मेरी बीवी ने क्या क्या मांगा था वॉकिंग जाने के लिए दो डॉक्स और बैड में लपेड का सोने के लिए दो टैडी बेर्स चाहिए सब्सक्राइब करने के लिए तीन तीन दिल होने चाहिए क्यों किसी को तो बताने से पहले उनका दिया टास्क अगर आप कंप्लीट कर देते हो तो यह बहुत ही बड़ी बात होगी वह देखो वहां ख़ड़ा है हमारा ड्राइबर उसके क्या किया था उसकी स्पीड और डेरिंग को चेक करने के लिए उसे रोलर कोसर पर बिठा कर उसकी स्पीड औ हमारे बास का स्टाइब यह बास सीरिसली अरे यह काहनी छोड़ो अमारे वाच्मन के सेलेक्शन कैसे वा जानते हो सबसे लास्ट में तीन वाच्मन शॉर्ट लिस्ट हुए जोबीज घंटे उन्हें सोना नहीं था यह सोच कर तीनों को है की कमने में मिठा दिया जोबीज में से तीन में से दो यहां सर करके लुड़क गए और सिर्फ एक ही बचा जिसने पलक तक नहीं जब की वेचारा हमारा वाच्मन वो तो सोना ही भूल गया है तो यह बताएं आपका सेलेक्शन कैसे हुआ हूँ अरे मैं बहुत होश यार हूँ मेरा तो स्पेशल एपीसोड ह हमारे पॉस के आगे पीछे लड़किया गूंदी रहती है और मैं पॉस का मैनेजर ना तो मैं किसी से टैंप नहीं हूँ इसलिए मेरा पॉस मुझे बिक्मी पहना कर अपने साथ बिखा लेता है वो भी लड़कियों के बीच एक तो नहीं बहुत सारी लेकिन मैं टैंप बि किया कैसा था मेरा टास्क मैं अपने बॉस को बेवकूफ तो मोश्टाइब के हो गया हां किया आपकी शादी हुई है बच्चे है कर दो डालिंग कंपाउंड के अंदर रहने वाले घर वाले पत्थर मार सकते हैं अलो आलो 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 टेक इज़ी आपकी बौस इतने अजीब क्यों है अजीब नहीं है मैडम वह हर इनसान की साइकोलोजी को स्टड़ी करके उसकी परिक्षा लेने ही हमारे बॉस का असली उत्देश है आप वह जहां बुलाएंगे बस वहां आ जाना बिना सोचे समझे अभी मैं चलता हुआ थेंक यूद्ध को पूरा कर तुम जल्दी पैसा कमाने के चक्कर में हो वह बात नहीं है सर इंपॉर्टन केस को छोड़कर मैं आपकी कंपनी में जॉइन हुआ हूँ अगर तुम काबिल नहीं होते तो मैं तुम्हें यह जौब आफरी नहीं करता हूँ ऐसा कुछ नहीं है सर बस मैं आपकी कंपनी में काम करना चाहता हूँ इदर क्या जा रही है अई सुन कमीने के वालाद एक लड़की को चार लोग घेर कर छेड़ रहे हो तुम लोग को शब नहीं आती दम है तो हमसे लड़कर उस लड़की के साथ जो करना है करो रहने दीजिए सर इन लोगों में अकल तो है नहीं और वैसे भी हम लोग उसके बॉडिगाड तो है नहीं सर तुमने बहुत सोच कर कहा है और वो सीधा तुमारे पास ही आ रहे है वो ताकत वाले हैं तुम खुद इसे हैंडल करो मैं तुम सर वो 40-50 लोग होते तो मैं फाइट करता वो तो एक ही है छोड़िए जाने दीजिए अच्छी बात नहीं है और उससे मजबूर करो कि वो खुद तुमसे सेलफी ले आज जो तुम्हें टास्क दिया है वो यही है ब्रेन यूज करूं कूल बॉस कूल कूल तुम्हारी मां महालक्ष्मी है ना हाँ है तो और वो अब इस्टन मसाला कंपनी में काम करती है मैं सही करूंग तुम्हें कैस पता कंफर्म बॉस पक्का कंफर्म हो गया है कहना क्या चाते हो बोल साफ साफ बॉस उस लड़की के साथ तुम्हारी शादी फिक्स करने के लिए मैं और तुम्हारी मां तुम्हारी कुंड़ेली मिला कर शादी फिक्स कर दिए बॉस क्यों उस लड़की से पंगा ले रहे ह शोर शोर चलो निकलो थार्गेट का पहला चरण तुमने पूरा कर लिया लेकिन तुम उसकी मा के बारे में कैसे जानते हो सर ये मावाली और गुंडे लोग किसी भी लड़की से प्यार करेंगे तो बहुत ही डीपली प्यार करते हैं वो लड़की accept करें ना करें उसके हाथ में एक शब्द लिखाया उसके तीशिट पर ज़़ा डाली ये तो उसका बाप भी तो काम कर सकता है वहाँ क्या वर्कॉट हुआ देख लो कि अरे उब बेवकुप की उलाद इसने जो भी कहा सब जूट है आकर बात करो अब तुम अपने ताकत का इस्तिमाल करो अगर तुम्हे कुछ नहीं हो और तुम वापस आगए तो तुम यह टास्क जीट गए विश्यो अल दा बेस्ट ऑके साथ बाई बाई वो हमारा शेर है तुने उन्हें बेंगू बनाया भाई सूट लूज करते हैं तो बाई मूमेंट आसानी से होती है इसलिए सकी है तुने चश्मा क्या पहना हमारे सामने बस यूई स्टाइल के लिए तुम लोग छे लोग हो दो लोग मारे या ना मारे ये सोचते रहेंगे सिर्फ छे लोग लड़ेंगे ये दो लोग तमाशा देखते रहेंगे कि मारू या ना मारू वो लोग तुम लोगों का हाल देखकर यहां से भाग जाएंगे हाल दू के बाज बन कर रहे हैं कर देखकर आयाँ दून मुए प्मैंगे नया शूटे यार कि अपार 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 कि अपा तुमेरे जो तरण लिए ए वो तुम्हें पूरा किया तुम्हे रूम्हें पूरा किया तुम्हे पूरा खुआ कि बास ने हुषा है यहाओ तुम इसी तरह हर तास्क कम्प्लीट करते जा तो तुम्हें अलग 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 किसे रहेंगे शोर इस तरह से मिलते रहेंगे जब खुना जब यॉक्ट जाए बाई जब मा अ माहा कियों चिल दूसरे कपड़े पहलो यहां से हमें निकल ना है पर क्यों नए घर में इसका घर है, यह नहीं जाओंगी माहा को ड्रामा अलई करो जल्दी कपड़े पैकरो और चलो यहां से मेरे साथ आर्या, कल तक तुम पेट्रोल के लिए पैसे मुझसे मांग रहे थे और अब अचानक से तुमने अपना घर भी बना लिया इतनी जल्दी फ्लेट खरीदने के पैसे तुम्हारे पास कहां से आ गए अपने दिल पर हाथ रख कर कसम खाओ कि तुमने ये पैसे इमानदारी से कमाए हैं तभी मैं तुमारे साथ चलूँगी तुम जिस रास्ते पर चल रहे हो वो सही नहीं है सही नहीं है, क्या सही नहीं है मा नीचे से लेकर उपर तक देश में राज करने वालों में से कौन सही है मैं क्रिमिनल लॉयर हूँ, मैं अपना काम करता हूँ, तुम्हें समझाओंगा तो तुम नहीं समझोगी मा, मैं अभी इस घर में नहीं रुख सकता, तुम जल्दी से कपड़ा पैक करो, हम लोगों को यह से जाना है मुझे इस घर में जो सुकून मिलता है, वो तुम्हारे फ्लैट में नहीं मिलेगा, मैं तो यहीं रहूँगी समझ गया, तुम्हारी मर्जी, तुम्हारा जब दिल करे तब आ जाना, लेकिन मैं यहां नहीं रहूँगा, ओके, बाई यह है मेरा ड्रीम हाउस, इंटीरियर जैसा हम चाते थे वैसा ही है, लेकिन हम यहां कोट और केस के बरे में डिसकस नहीं करेंगे, तुम्हारा आमसे रो, रानी की तरह रो, बस खुश रो इतने बड़ी घर में मैं अकेली रहूँगी क्या, नहीं नहीं, आसपास के लोगों को यहां लेकर रह सकती हूँ, लेकिन तुम डेली चल दी घर आ जाना, ओके, ट्राइ करूँगा अधर्या, इव क्यी कैसी आवासा, इव झाल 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 आर्या तुम आर्या तुम आर्या मुझे लगा कि यहां कोई और भी है अंदर तुम्हारा सर यहां कोई भी नहीं है नहीं आर्या मैंने अपनी आखों से देखा तुम फालतों में डिस्टब मत करो हां मुझे नीन दा रही है चलो यहां से आर्या एक बार फिर प्लीज कम यार बैंगलोरु चॉर्ट स्ट्रीट में बॉम ब्लास्ट के साथ संबंद रखने वाले जाकिर खान को उस केस के सिलसने में सुनवाई के चलते कोट में पेश करने वाले हैं उनका कहिना है कि वो केवल इसलाम के धर्म गुरुँ हैं इस मामले में संबंद रखने वाले अईुप खान के साथ उनका संबंद है ऐसा हमारी पुलिस का कहना है उनकी तरफ से लड़ने वाले वकील रगुब अर्धन प्रसाथ कोट में मौजूध हैं अब देखना है कि इस मामले में कोट अपना क्या फैसला सुनाती है हम सब को इस फैसले का बे सबरी से इंतिसार है अब देखना ये है कि कोट का फैसला आखिर क्या होता है किसे राहत मिलती है और किसे सजा इस केस के लिए ये लाओ वो लाओ परिशान हो गया हूँ मैं सारे सबूत इखटा करने पड़ रहे हैं और जब सहाब आ गए जो मैं मांगू सिर्फ वही देना तुमने सब रेडी कर लिया है ना हाँ कैस की फाइल मुझे दो ओके हाँ उससे बुलाओ जाकिर खान ये है क्या जाकिर खान जब रेश्ट हुआ था तो पतला था अभी तो मोटा हो गया है लगता है जेल में खाना अच्छा मिलता है हाँ कौन है पब्लिक प्रोसीकूटर ये रॉनर मैं हूं डिफेंस वह हमेशा की तरह गैर हाजिर है आज भी ये रॉनर अच्छा क्यों रगुवर्दन परसाद जी कल रहा थे के अक्सिदेंट में मारे गए ज़स्थ साब बेचा डिफेंस लोहर के हाजिर ना होने के कारान इस केस की सुनवाई सप्टेंबर 29 तारी को की जाएगी इस केस में तू बचेगा नहीं तू याद रखना तेरे साथ पे वही हश्र होगा जो बेरे साथ होगा मैं तुझे ऐसी सजा तिलवाऊंगा इंशाओला मैं तुझे नहीं चुड़ूँगा याद रखना मेरा नाम साकर खान है मुझे नया वकिल चाहिए इंशाओला मैं जल्दी यहां से बाहा रहाऊंगा बैंगलोरू चर्स स्ट्रीट में बॉंब ब्लास्ट में संबंद रखने वाले जाखिर खान केस्त एक नया मोल ले लिया है इंटेलिजन्स रिपोर्ट के आधार पर करना टटमी जाकर खान का बहुत दोगों के साथ संबंद है यह पता चला है इस कटना के लिए CBI के स्पेशल टीम इस केस पर चांच करने वाली है ऐसा कहा गया है अपने अंडर काम देंगे क्या सार काम सार सार प्लीज असिस्टन बना लीजे सार सार आपसे बहुत दिरों से काम मह रहा हूं लेकिन आप मेरे उपर द्यान नहीं दे रहें सार अकर आप चाहे तो पैसे दोंगा सार जीरो थ्री जीरो सेक्स कलाउटिच में आगे ना कामाता है वंडरफुल शॉट सर सूपब सर आपके इस लोक और स्टाइल से आप मुवी स्टार बन सकते हैं सर आपको भी दुनिया वाले क्रेजी स्टार का नाम दे देंगे सर आज तुम्हें यहां बुलाया है सेकंड टास्क के लिए रेडी हो ना फोन ले लो 98453-91883 कॉल करो सर यह तो मेरी मां का नंबर है सर यह तुमारी मां का ही नंबर है 20 मिनट तक अपनी मां से बात करो सर मैंने सुचा थै कि आप कोई टास्क देंगे लेकिन आप तो मुझे फोन पर बात करने को कह रहे हैं मेरी कुछ समझ में नहीं आया थै देखो अगर तुम सोचने लगोगे तो दौन समझ में आयेगा और जिब समझ में आ जाए गा तो सोचना नहीं चाहिए मैं क्या कह रहा हूँ, क्यों कह रहा हूँ, ये समझ में आ जाए समझे समझ में नहीं आएगा, समझ गए समझ गया सर, लेकिन हाफ समझाओ जाते जाते अपनी माँ से बात करो, इस टास्क में जीत गए तो वहाँ जो खड़ी है ना BMW कार, वो तुम्हें मिल जाएगी माँ से बात नहीं करूँगा, तो और किस से बात करूँगा सर वो जनम देने वाली माँ है सर, अभी फोन करता हूँ माँ मैं बाद में फोन करता हूँ, बाई बाई मैं बाद में फोन करता हूं मां मां आभी में वीजी हो फोन रखो मां हलो आरिया है लो मां तुम ठीक तो हो न तुम सौ सालची होगी बिटा मैं खुद ही तुम्हें फोन करना चाह रही थी और देखो सामने से तुम्हारा ही फोन मिलेगा तो मैं तुमसे बात करता रहूंगा तुमसे बात करती हूं तो ठीक रहती हूं यह टेबलेट यह दवायां इन सबसे कुछ भी नहीं होता आर्या यूर टाइम इस आप यू वन थास्क ओके ओके बाई बाई कल तुम मेरे फेवरेट प्लेक में मिलने के लिए आना है थैंक्यू सर मैं चलता हूं इंजूर सर गुड मॉनिंग सर तुम इतना लेट क्यों हो बीवी भाग गई क्या सर घर में घड़ी आदा हंटा फास्त है फिर भी मैं आदा हंटा लेट हो गया पता नहीं कैसे सर यह पहली बार नहीं है हमेशा ऐसा होता है आप सारे टास्क सिर्फ आर्या को दे रहें और उसे पैसा कमाने का मौका भी दे रहें एक चांस मुझे भी तो दीजिए ना सर तुम्हें एक चांस आइए बस यहीं ना सर ओके मैं एक नंबर देता हूं डायल करो बताईए सर डबल नाइन वान सिस फो ट्री डबल एट सिक फो नंबर बताईए ने सर डबल नाइन वन-चेक्स-फो ट्री डबल एट सिक वाए है इसलाग पीसट राइए सर काल करेक्नेक्ट नहीं हो रही है सर अरे ओध दफर कहीं के यह टेरा इननमर है कुट्टे को एफिल टावर में ले जाएंगे तो वो क्या करेगा वहां पर सूसू करेंगा क्या सबस्क्राइब मेरी याउकाट डॉगी जैसे भी नहीं चुड़ी क्या सबक सिखाओगे तुम अपने दिमाग की बात चिल्ला कर सुना रहे हो समझे यह लाँ पकड़ा बहुत सब्सक्राइब नहीं छोड़ता है हेलो सर गर्ड तुम हमेशा सही समय पर आजाते हो सर टाइम से पहले आओ तो काम नहीं है कहते हैं टाइम से लेट आने पर काम पर मताओ कहेंगे सही टाइम पर आए तो चक्रबरती कहेंगे काम के लिए ये बिलकुल सही बात है मतलब मेरा फेवरिट प्लेस अपनी जिंदगी में मैं इस सबसे टॉप पर हूँ यह मुझे मैसूश कराता है इस जगह से मुझे बहुत कुशी मिलती है तुम्हें जब भी मुझे मिलने की इच्छा हो तुम यहीं बरा जाना ओके आर्या आज मैं तुम्हें फाइनल टास्क देने जा रहा हूँ अगर तुम इसे जीत गए तो मेरे समराज्य के तुम ही अधिकारी बनोगे अर्यू रेड़ी अब एक बार तुम यहां से नीचे देखो सर, हाइट से मुझे डर लगता है इस उचाई से ही तुम्हें नीचे गिरना है यही तुम्हारा टास्क है सर ऐसा मत कहिए आपके जैसी पसनलेटी वाले को कॉमेडी बात करना अच्छा नहीं लगता अभी तक तुम्हारे साथ मैंने कौन सी कॉमेडी की है बताओ मजाग करना या फिर टाइम पास करना मेरी यादत नहीं है मैं यहां से नीचे गिर कर मर जाओ तो आप मेरी डेड बोडी को कैश देंगे नहीं, मैं तुम्हें दूँगा उसके लिए तुम्हें यहां से नीचे कूद कर अपना टास्क कम्प्लीट करना पड़ेगा क्या कह रहे हैं सर, यहां से नीचे किरूँगा तो मेरी हड़ी तक नहीं में यह क्या है सर, आप स्किल टेस्ट करने के लिए स्कॉल ओपन करना चाहते हैं मैंने कहा कि मुझे हाइट से डर है तो मुझे वहां से धक्का देकर आप यहां आराम से आईसक्रीम खा रहे हैं आप जान की कीमत जानते हैं नहीं है, क्या, मजाग करते हैं आप आर्या, तुम्हारी बायाड़ाटा जानकर, तुम्हें टास्क देकर तुम्हें सेलेक्ट करके, तुम्हारे उपर करोड़ रुपया खर्च करने वाला, मैं कोई बेवकूप नहीं हूँ, I know what I am doing सर, मैं मरी मां काई के लोता बेटा हूँ, मैंने अब तक शादी भी नहीं किये, और मुझे लाइफ में बहुत एंजॉय करना है सर, लेकिन मैं लालज की वज़े से कष्ट नहीं उठाऊँगा, जिंदगी में जितने भी कष्ट आते हैं, वो तुम्हें बरबाद करने के लॉक सर वो तो तुम्हारा गॉन में अलरेड़ी क्रेडित हो गया है अज मेरा बड़ते हैं अल्या मुझे कोई सर्प्राइज तेहिए क्या तो कि मॉनिंग कि मेरे ऑफिस जाने का टाइम हो गया है बाय अमृता अर्या एक मिनिट अर्या आज मेरा बर्दे है तुम भूल गया क्या है अज मेरे साथ पूरे दिन शॉपिंग करोगे अगर पैसे रहेंगे तो हर रोज शॉपिंग कर सकते हैं हर रोज के हर घंटे शॉपिंग कर सकते हैं तुम एक काम करो यह डेबिट कर पकड़ो जितनी शॉपिंग करो जितना खर्च करना है करो बट शाम को मैं काम खत्म करने के बाद घराता हूं धन्विल विल है फञ फन ओके अपी बद्द देग किर बाय बॉछ ए से बने भीट तरह ना देट जया हुआ यह वेरी जूट बर्नी जी बेटो थैंक्यू दून करें दून सर आप रहरो एक्योहा है इस बारी प्रश्क कि happen यह भी कि ठारें की रीट स्ट्रवी शुम्हार यह भूना ट्यूच था हो जो रेसंट्टि बाउंब लास्ट केस में अरेस्ट हुआ है न उसे पक्का कडी सजा मिलेगी सर उसी कडी सजा से तुम उसे बचाओगे वो बेगुना है यह तुम्हें साबित करना है और यह केस मैं तुम्हें दे रहा हूं सर सारे टास्क तो खत्म हो गए हैं लेकिन ये तो सबसे बड़ा टास्क है उसे गन के निशाने से छुड़ाना बहुत ही मुश्किल बात है कोई चांस नहीं है सर सर मैं फूल हूँ क्या जो आपकी बात नहीं मानूगा 100% तकलिफ तो होगी लेकिन काम हो जाएगा कोई बात नहीं अगर ये तुम से नहीं होगा तो मैं दूसरे लायर को ले लूँगा और तुम मेरी कमपनी से रिजाइन करके जा सकते हो सर मैं आपकिस्तान का आतंगवादी है उसमें और आप में क्या संबंद है सर जब तुम्हें ये बात जानने चाहिए तब तुम जान जाओगे इस समय जो पबलिक प्रोसेक्यूटर है वो बहुत स्ट्रोंग है तुम्हें अपने दिमाग का इस्तिमाल करना होगा ओगे सर वो सब कुछ तो मैं देख लूँगा तुम इस टेररिस्ट का साथ दे रहे हो ये जानकर ये जनता टीवी चैनल वाले सोशल मीडिया में इन फैक्ट पूरा देश ही तुम पर नाराज होगा उन सब को फेस करने के लिए तुम्हें तयार रहना होगा सर मेरे पास काम नहीं था तब मुझे किसे ने खाना नहीं खिलाया जब काम चाहिए था तो मुझे देश में किसे ने काम नहीं दिया यहां सिर्फ पैसों की हिज़त है और वो मुझे आप दे रहे हैं That's why I care only for money, nothing else. इस case को जब मैं जीत कर दिखाऊँगा, तभी आप मुझे मानेंगे, सर. That's a good attitude. और इसलिए मैंने तुम्हें चुना है. You are a dare devil. Dare devil नहीं, सर. Royal challenger of the city. बहुत घटिया जोग था ये. वो जाके खान बहुत ही खतरना का दो. तुम्हें बहुत साब्धान रहना होगा उससे. ओगे, सर. सर, आप नहीं आओगे क्या? That's not my job. तुम्हें एक घंटे में जेल के अंदर पहुँचना होगा. नहीं तो visiting hours खत्म हो जाएगा. ये लो, ये जाकेर की फाइल है. Thank you, सर. I will take care of this. Don't worry, मैं मिलता हो आपसे. महा भारत है. भगवान श्री कृष्ण ने अपने लोगों में ही जंग छेडी. Sir, I am your advocate. चक्रवर्ती सर ने मुझे भीजा है. इस case के बारे में पूरी study करने के लिए. क्या बोला तुने? फिर से बोल. Sir, मैं आपका advocate हूँ. मुझे चक्रवर्ती सर ने भीजा है. आपके case के बारे में study करनी है. वो मैंने कर ली है. और… जिगर को हिंदी में क्या बोलते हैं? ताकत. ताकत. मेरा case लड़ने के लिए ताकत चाहिए जो तुम्हारे में नहीं है. ताकत तो मेरे अंदर बच्चपन सही है, सर. क्या बोला? नहीं, सर. आपने जो भी बोला, सही बोला. लेकिन मुझे हिंदुस्तानी लोगों पर भरोसा नहीं है. जबोरे! इसलाम! इसलाम को भरने नहीं दे रहा. तू case दढ़ेगा. मुझे तुझ पर भरोसा नहीं. सर, आपको मुझे पर भरोसा नहीं है, ये मेरा प्रॉब्लम तो है नहीं. आप मेरे क्लाइंट हो, मुझे ये case जीतना है. अगर आप coordinate करेंगे, तो मैं बाकिस सब देख लूँगा. तुझे काम आता है कि नहीं? नहीं आता है, तो दूसरा वकिल लेकर आओंगा कश्मीर से. बैट. अब सुन, जो मैं कहता हूँ, वही कर. घतार. वहाओ, हाभी बहुत है, अम्रता. आर्या, मुझे पता है, तुमने ही ये surprise दिया है मुझे. कहा हो तुम, मेरी सामने आजाओ जल्दी से. आओ न आर्या. आर्या, आर्या, आर्या. क़फ़ में आर्या, आर्या! तोने, आर्या? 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 Aria, ब्ली इस्पोन, रसी गरो Aria, ब्ली इस्पोन, उचाँ Aria अमुरता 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 व्र खौता व्रभ और रहता हुआ हुआ मुआ हुआ आप ह allí अमरिता ело क्या हुआ अम्रिता क्या हुआ अमरिता इस गर में कूई तो है कुन है यहां मेरे अलावा और तुम्हारे अलावा कौन है यहाँ पर? नहीं आर्या, इस घर में कोई तो है, जो मुझे फॉलो कर रहा है आर्या, प्लीज आर्या, प्लीज आर्या लिसन, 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 वाट आम सेइंग पहले हम छोटे घर में रहते थे, यह बहुत ही बड़ा घर है तो यहाँ पर वहम होते रहेंगे, और कोई बात नहीं है नहीं आर्या, प्लीज आर्या, हम इस घर से चले जाएगे अमर्ता कूल, बीकूल, यहाँ कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं होगा सुनो जाए, सर, उस केंटीन वाले को दो पहर के समय में खीर खाना है जाके बोल दो, ठीके सर और अभी मोसम्मी के जूस लेकर आओ, ओके सर तो आप ही है ना डिफेंस लॉयर, सर, क्या नम है आपका, सर, आर्या सर आर्या, आर्या मतलब वो एमेले ब्रदर के रेप केस को आपने ही हैंडल किया था ना, फिर तो सब उल्टा ही होगा यू प्रसीड, ओके यूर ओनर, यूर ओनर, जाकिर खान, इस नाम का ये आदमी, मुलता पाकिस्तान का रहने वाला है और ये आदमी, सन 1998 में पाकिस्तान से कश्मीर आ गया अपनी पहली बीवी को छोड़ कर ये, वहाँ पर धर्म का प्रचार करने के लिए भाशन दिया करता था और इस तरह इसने अपने खुद की पहचान बनाई इसलाम धर्म के नाम पर इसने सब को बेवकूब बनाया इस आदमी के बारे में एक खास बात है जो मैं इस नियाले के सामने अभी रखना चाहता हूँ ये मासूम लोगों को भटकाता है इतना ही नहीं धर्म के नाम पर ये आदमी आज के यूद को फटका कर उन्हें आतंगवात की तरफ ठकेल रहा है इसके कारनामों का अमेरिकी सरकार ने खंडन किया है और इस पर बैंड लगाया है सही बोल रहा हूँ न Your Honor मैंने तो बस अभी इसका शुरुवाती परिशय ही दिया है अब इसके आगे सुनिये सन 2009 में बैंगलूरू में एक चर्च मार्ग पर मतलब चर्च स्ट्रीट पर मेरा मतलब है कि सिटी के पास सेंटल सिटी के अंदर ही एक विसपोर्ट हूँ Your Honor मेरा मतलब है विसपोर्ट धमाका धमाका हूँ यस यूर अनर यस यूर अनर यस यूर अनर एसे लोगों का मैं विरोधी हूँ और इसी लिए मैं भी आपके सामने ऐसे शब्दों पर ज्यादा जोर देकर बताने पर सहज महसूस नहीं कर पा रहा हूँ इसके लिए माफी है इसी लिए पुलिस ने पकड़ कर इसे यहाँ पर पेश किया है सही है ना मेरे पास इसके सबूत है और वो सबूत मैं आपके सामने पेश करूँगा फोटोज डॉक्यूमेंट्स मैं आपसे अनरोध करूँगा किस पर इक नज़र डालिए प्लीज Your Honor, मैं इस अनरोध मेरे गाहिन जाकिर खान लेकिन लोग उन्हें बदनाम करते हैं और कहते हैं कि वो टेरर्रिस्ट है और इसलाम फैलाने वाले घलत और जूठे हैं आप चूपो जाएगे क्यों चुप रहूं मैं इसलाम का क्या मतलब है सुरा मकरा चैप्टर नमल 67 आप सुनिये आप सुनिये मिस्टर आर्या सर आपने अपने क्लाइन को समझाया नहीं के बात किसे करनी चाहिए इनके दिये सबूत और गभा इनके बारे में जानने के लिए मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए इसके सुनवाई को अगले महीने की नौ तारिक तक बढ़ाया जा रहा है यह उस जैसे जाके बोलो मुसम्मी का जूस मेरे कैबिन में लेकर क्या है ठीक है सर दकोट इस अर्जन्ट सिर्फ में कहाई में लेको नाम द।स कि एक टक बहाए ख्याए ते तb procurement लेक भी लेुझेन लेश्याशdriver है अरिया लाँ अरिया सुनुमन तुम बिल्कुल भी सभी काम नहीं कर रहे सारा देश जानता है कि वो देश्टो ही में तुम उसका सहाथ किवो दे रहे हो बटा तुम चच हो या लॉयरो मुझे मेरा काम करने दो मुझे क्यों तंक फोन कर रही। उ मा फोन तuationरो जल्दी. क्या करो मुझे क्या करना चाहिए चक्रवर्ती ने दुनिया का सबसे बड़ा क्रिमिनल है वो चक्रवर्ती मुझे बोल रहा है कि तुम्हें बाहर ले गया हो और तू बोल रहा है कि आटाइक उसने किया अब दोनों के बीच में ये सब क्या हो रहा है उससे ही पूछ ले चेक्मेट क्या हो गया तुम्हें रक्तदान करके आ रहे हो गया हां सर वो जाकिर खान को भरोसा दिलाने के लिए तुमने ही अटेक किया और तुमने ही उसे बचाया गुड आइडिया आपको केसे पता चला सर एक बात ध्यान से सुनो डोंट टीच यूर फादर हाव तु हैव फन सर एफ का मतलब आज के बच्चों से पूछोगे तो बताएंगे चंदा ममा आएगा चंदा ममा आएगा ये खेल हम लोग बच्पन में खेला करते थे तुम्हें याद है लेकिन मैंने वैसा खेल कभी नहीं खेला है क्योंकि उस उपर वाले के साथ सेल्फी लेने की चाहत रखने वालों में इसमें हूँ सर मैं भी आपके साथ सिल्फी लेने के लिए आया था बट केस को रिसर्च करने से पता चला कि आपके साथ जाकिर खान का बहुत ही अच्छा कनेक्शन और लिंक है रोयल फैमिली के वहाँ से चुराय हुए एंटिक वस्तूओं को दुबई के शेखों को 500 रुपया भी कीमत ना रहने वाली चीजों को 500 करोण में बेच कर 500 करोण में से 400 करोड जाकिर खान को फंड ट्रांसफर करके 100 करोड आपने कमिशन लिए ये मैं बहुत अच्छी से ज क्या करना है याप अच्छी तरह से जानते हैं सर्फ मैं चलता हूं थैंक्यू अमरिता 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 पता नहीं कहां चली गई अमरिता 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 या वाज कान से अरी या वाज कान से अरी अम्रितल अम्रिता अम्रिता Amruta Amruta, क्या हुआई तुम्हे? Are you okay? क्या हुआ तुम्हे प्रें ये थो जायों, Amruta? Amruta Amruta, Amruta कि अर्या क्या हुआ था मुझे कुछ नहीं तुम मुझे यहां क्यों लेकर आए थोड़े दिन डॉक्टर की बात मानकर तुम यहां पर आराम से रहो सब ठीक हो जाएगा अर्या मैं तुम से क्या सवाल पूछ रही हूं और तुम क्या जवाब दे रहे हो घर में कुछ आर्या 그게 कहा है फिर्ट की बाते बाते बंकर लाँ आपको कि अख़ा आर्या प्लीं तो मेरे साद रहो जोड़ा कर बच्श को हरु आदा पिछले सेशन में हमारे पब्लिक प्रोसेक्यूटर ने जाकिर खान और करीम खान का साथ रहने वाला एक फोटो सब्मिट किया था सर उनको जवाब देने के लिए हमारे पास कुछ फोटोज हैं ये ज़रा आप देख लीजिए सर क्या है ये यह आदमी रजनी कान अमिताब बच्चन शारुक खान सल्मान कन सबके साथ फोटो निगा रहा है यहाँ पर एक आपत्ती है क्या कहा है मुझे आपत्ती है अब्जेक्शन है जी यह और अब्जेक्शन है तो ऐसा मेरा बही मतलब था देखिए यह और अनर प्रिसि बहुत बड़ा सबूत नहीं है यह और इस पर गौर ना किया जाए एक्जाक्ली यह और मेरा पॉइंट बे विलकुल वही है कल हमारे पब्लिक प्रोसेक्टर के कहने के आधार पर मेरे क्लाइन के मलेशिया, यूके, यूए, अमेरिका में सब जगापर फॉलोवर्स हैं और पॉइंट है यूर अनर सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है स्टेट वसस संजय दत साल 1993 से चल रहा है संजय दत और दाओध इब्राहिम में कुछ संबंध है ऐसा फोटो में दिखाया गया है बट कोई एविडेंस हो तो पबलिक प्रोसेक्यूटर की तरफ से केस के लिए स अनुमति प्रदान करें क्या है वो एक मिनिट यूर अनर मैंने जो आप से कहा वो यह दृश्य अंत्र डीवीड तो पहले बताना चाहिए ना अहां मैं ठीक है इसे दिखाने का इंदेजाम करो इसलाम को हमें बचाना होगा हमें उसके लिए जिहाद करना होगा अल्ला को मन्जूर होगा हमें ये गुर्बानी देनी होगी हर मुसल्मान को ये ये इसका जवाब देंगे आप मेरे पास भी एक सीड़ी है अगर पर्मिशन दे तो मैं उसे प्लेइ करता हम ये दिखा सकते हैं अब यह आपड आई और इस हम सब agn parks और संबंदанию अरे यह क्या है राज कुमर किस भाशा में भाशा में बास कर रहे हैं इसका विरोध होना चाहिए यह अदलत का अपमान है यह सिर्फ अदलत के वक्त की बरबादी है यार्णार इस वीडियो का से क्या समभण है यारर्णार हम सब ने डॉक्टर राजकुमार का वीडियो देखा और आडियो भी सुना लेकिन यहां प्लहिय हो रहा है कुछ और टैक्नालोजी के इंपूफ होने दे या और सुना इनका कोई भी एविदेंस ये प्रूव नहीं कर अगर ये जाकिर खान धर्म गुरू है तो इनकी जन भूमी कहा है? ये कहा के रहने वाले हैं? इनका व्यवसाई क्या है? ये करते क्या है? इनका परिवार कहा है? इनका परिवार कहा है? इनका रिष्टदार कहा है? ये सारी जानकारी अदालत के सामने प्रस्तूत की जानी चा ऐसा जगने अपराद करने वाला ये आदमी फिर से कोई कांड ना कर दे इस बात के लिए अदालत को सावधानी बरतनी चाहिए और इस आदमी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ऐसा मेरा अदालत से अन्रोध है ताकि समाज में धर्म प्रचारक आगे से बदनाम ना हो बस मु इस चैनलर को टाइम चाहिए थ्री देज गरंटेट थैंक यूर रहनर मगवति हे जीति खन्क गुतुं दिनी जूरिको दूरिनी जूरिक्रते जय जय हे मानिशा सुरम दिनी रम्यका पद्दीनी श्रैरसुते खैन्ड़कुते मुणे जस क्यों और भी, सही उलaliśmy दोरिक्हे ई श्रैक bund दूरिक्रती खैन्ग के लागलेंश 해ं जय हैंब एंस क्यों ह। मुणे ज्मिर्मुणे व्री जय करने, क्यों देता, प्रचे कि णतरोस्का चाहिए पांड़ु disposition क्या हैं अणिमुट प्रचा सास्क्रेश I want my money, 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 money तुम्हारी गर्ल्फ्रेंड अभी हॉस्पीटल में उसके पास रहकेर उसकी मदद करने चाहिए इसलिए सर मेरी फैमिली के साथ क्या हो रहा है यह सब आपको कैसे पता चल जाता है तुम मेरे फ्रेंड हो आ रहा तुम्हारे बारे में सब कुछ जानना मेरे लिए मुश्किल नहीं है तुम्हें जान से चाने वाली लड़की इस समय हॉस्पिटल में है तुम इस केस को कैसे हैनल कर पाऊगे अगर तुम चाहो तो इस केस को ड्रॉप कर सकते हो मैंने जो पैसा तुम्हें दिया है उसे तुम रख लो और इस समय तुम्हारे पास दो ही आपिशन्स है सर हॉस्पिटल जाकर उसके पास जाकर प्यारी जानू कहने से क्या मिलने मला है पैसा हो तो डॉक्टर आएंगे डॉक्टर के साथ नर्स रहेंगी मैं तो बस देखूँगा अपना कोट केस और पैसा यह मेरा ट्रैक है और मेरा ट्रैक चेंज नहीं होगा तो फिर तुम्हारे हिसाब से पैसे से तुम सब कुछ मैनेज कर लोगे यस मनी इवरिधिंग इजन्ट इट डिफेंस लोयर आ रहे है यह सर डोकुमेंट सब लाए हो ना यह सर आपने मांगे विए यह रेशन कार्ड आईडी कार्ड वोटर आईडी कार्ड पैन कार्ड यह सब इसमें हैं आप चेक कर लीजिए औरे यह क्या है यह यह जाकिर खान तो बैंडनोर कर रहने वाला है गुडिफ का यह जा उन्यूर होता है कि यह जोड़ा यारॉनर ये नकली दस्तावेज है नकली दस्तावेज है यारॉनर ये ऐसे दस्तावेज तो कोई भी बना सकता है यारॉनर कोई भी बना सकता है यारॉनर ये नकली दस्तावेज कैसे हो जाएंगे ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है हम इन दस्तावेजों पर कैसे भरुजा कर सकते हैं यौनर नहीं सर एक व्यक्ति के पास आईडी कार्ड है मतलब सरकार का दिया हुआ आईडी कार्ड है अगर यह सबुत नहीं दिखाए तो क्या आपने माथे पर लेख कर घुमें या नहीं है आप इसे वेरिफाई कर लिजे म मुझे कोई आतराज नहीं है सुनिए मिस्टरख कान नुक्ता तो लेजिए clinical के साथ भी पिश करते हैं आपका नाम स्क्राइचक्शक कर ओनं पत Allison मों क्रू거든요 तो ऐसे बोलो ना अच्छा तुम्हें कोई अपेक्षा अब्जेक्शन तो नहीं है ना मुझे कोई अब्जेक्शन नहीं है यह रॉनर हां तो बताएए जाकर खान साब मेरे काबिल दोस्त कहते हैं कि आप बैंगलूर शहर में पले बड़े हैं हम बैंगलूर में अगर गौर विजाय नगर लगदा यहां आने से पहले इनकी काफी अच्छी से दयारी करवा कर यहां पर लाए हैं इन्हें मेरे काबिल दोस्त बहुत बढ़िया चलिए आगे बढ़ते हैं तो जाखर खान अगर यह महाशेक करनाटक के रहने वाले हैं तो करनाटक भाशा में कोई गान नहीं गा सकते हैं, संभव भी नहीं है, ये करनाड़क में पैदा हुए हैं, वहीं पर खेले कूदे हैं, वहीं पर पढ़ाई की हैं, सब कुछ वहीं पर किया है, मगर गीत गाना नहीं आता है जिन्दगी है तो जीना सीखो, जीना है तो जिन्दगी से सीखो, इमान से जोड़ो अपना नाता, इमान का करो खुदा से वादा डॉक्टर नाजकुमार की जै, डॉक्टर विश्च्णू वरधन की जै, और्टो राजा सरगरनाग की जै, عाटार क्या है यह सब यह भाई की तारीफ कर रहे थे इसलिए अभी तक चुप था अब यह जह जह कनारा लगवा रहा है वाट इस मिश्टर आर्या यह दलत का अपमान है यौर ओनर पैंगलोर के बॉंब ब्लास्ट में जाकिर खान का कोई संबन नहीं है जब ब्लास्ट हुआ उस सम समान देकर एक गरवश्री का सर्टिफिकेट भी दिया है यौर ओनर यह देखिए आप इसे देखकर यकीन कर सकते हैं मलेशियन गौर्मेंट यस यौर ओनर कियो डिफेंस लॉयर इसने सार्टिफिकेट दिया है इन्होंने नहीं दिया पब्लिक प्रोसिक्यूटर तुम्हा अगर यह खतरनाक आदमी समाज में बाहर चला गया तो यह कई मासूम लुगों को भटका कर उन्हें आतंकवादी बना देगा यह हमारे देश इनकी बातों को ज्यादा वेल्यू नहीं देनी चाहिए और मेरे क्लाइन को रहा कर दिया जाए बस मैं आपसे यही मिंती करता हूँ इसलिए मैं कहता हूँ कि आप इनकी बातों को नजर अंदाज करके मेरे क्लाइंट बेगुना है ऐसा फैसला आपको कर देना चाहिए केस जज्मेंट के लिए नौ तारिक तक आगे बढ़ाया जाता है ठीक है यूर ओनर तूस लाने के लिए कहा था ना उस जैको जारा हूँ कैसाि। आप तक ला ना ना है जल्दी लाने के लिए बोलो डी सर अप जाकर खान को सपोर्ट कर रहे हैं इस बात से सब लोग नाराज हैं आपका इस सिलसले में क्या कहना है क्या आपको ये बात सही लग रही है देखिए कोड का जज्जमेंट आने तक कौन अपरादी है कौन नहीं है यह हम नहीं बता सकते तब तक मैं केस लड़ता रहूंगा आप एक आतमवादी को सपोर्ट करें क्या या घलत बात नहीं है आप कौन से चैनल में काम करती है कस्तू अजिने दरशन का नाम डाल कर स्टूपिट जैसा फोटो डाल कर रक्षीता का नाम डाल कर रमाया का फोटो डाल कर वो काओन है क्या है उसका कोई अड्रेस नहीं है फोन नमर नहीं है वो अगर कमेंट करेंगे तो मुझे रियाट करना पड़ेगा लगता है आपके अंदर देश प्रेम नहीं है कौन है भाई वो यह पकड़ो किसने का मैं देश प्रेमी नहीं हूँ सुपब तालियां बजाईए स्कूल जाने के लिए एक शर्ट एक चड़ी और यूनिफर्म पहन कर जाता है वही कपड़ा पहन कर घर में भी रहता है रात को वही कपड़ा धोकर स उखाकर सुभा वही कपड़ा पहन कर जाता था तब देश क्या कर रहा था हम भी बड़े आत्मी बनेंगे ये सोचना जरूरी नहीं है लेकिन आज का खाना है कल का क्या करेंगे ऐसा सोचते वक्त देश क्या कर रहा था बताईए हर घंटे में फिल्मों के गंदे-गंदे ब अलो सर मैं सेंट केर हॉस्पिटल से बोल रहा हूं अमरिता बहुत ही अबनॉर्मल देख रही है अब जल्दिया ही है अब जल्दिया है अमरिता तुम्हें क्या कर रही हो मैं जिन्दा हूं या मर गए यह देखने के लिए आए हो क्या क्यों ऐसी बातें करके मेरा दिल दुखा रही हो अमरिता ओ सौरी सर आपका एक दिल है और उसे दर्द भी होता है यह तो मुझे अभी पता चला मैं आपको थोड़े पैसे दे देती हूं वह पैसे लेकर आप मुझे माफ कर दीजेगा तुमाने अमृता बसमाशब क्या नहीं प्यार करती हूं कि अंग्रण के लिए अग्रेश जिंदगी में आगे बढ़ो इसलिए तो में सपोट करती हो आ रही है कभी पैसों के लिए तुम से प्यार नहीं किया पैसों से हम कुछ भी कर सकते यह समझने की कोशिश करो ओम अमूटा संद सब कुछ कर सकते हूं न नहीं तुम्हारे साबने अपनी चान दे रही कुछ लेगजा हो Quand अवल बिल्कुल ठीक सोच रही हु I love you No Amrita I know you love money more than everything Amrita Amrita, Doctor Amrita Why are you Why are you Why am I झाल झाल ये लिजी आपके दियेवे पैसे बंगला कार की की डॉकुमेंट सब कुछ इसमें हैं अभी से मैं आपके लिए काम नहीं करूंगा सर जाकिर के केस को मैं अभी ड्रॉप करता हूँ तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या फाइनल स्टेज में आने के बाद अब तुम केरो क लो मैं उतने दूँगा पैसा पैसव के भाग भाग कर और उसी की पागल हो कर मैंने खुद को मेरा प्यार परिवार इस केस का क्या संबंध है? संबंध है, सर. प्यार परिवार रिश्टेदार को छोड़कर पैसों की लालच में आपके पिछे भाग कर मैंने धोका खाया. आपका कोई परिवार नहीं है तो आप क्या जानो? लेकिन मैं सब समझ गया. इन सब की बज़े तो बस आप हो, you are the bloody reason for this मी, मैं हूँ, good joke man, मैंने पहली बार जब तुम्हें पैसे दिये थे, तो तुम्हारी help करने के लिए, याद है ना, याद करो जरा, हर लेवल के task में मैंने तुम्हें दो options दिये थे you have two options, you have two options, तेरे पास options है, लेकिन तुमने जिसे select किया, वो है पैसा, पैसों के लिए तुम बकासुर बन गए हो, जब तुम्हारी girlfriend हॉस्पीटल में थी, उस समय तुम्हें मैंने दो options दिये, लेकिन तुमने चूज किया सिर्फ पैसा, उसकी मौत की वज़ा, सिर्फ तुम ह आप किसी भी तरह से तुम इस चक्रव्यू से बाहर नहीं निकल सकते हो, तुम्हें जाकिर खान का केस लड़ना ही पड़ेगा, बाहर आने के बाद वो फिर ब्लास्ट करेगा, वो बहुत से लोगों को मारेगा भी, ऐसा नहीं हुआ तो वो लोग तुम्हें मार डालेंगी यही तुम्हारा फूचर, यू है नो अधर ऑप्शन, चक्रवर्ती मैं डिसाइड करूँगा कि मेरा फूचर क्या है, अगर मैं मर गया तो मेरे गवाद सबूतों को कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता, मेरी तरह केस कोई लड़ भी नहीं सकता, हर आदमी के पास लाइफ में एक और अप्शन होता है, गुडबाई अछ्ञार आएथ कैट मेहर में एक ङलेð कार। मुडबगाई अर्या? लूब भगए अर्या अब्यू वप्ज मुड़ प्रिंग्टा? आर्य ओके अमृता तुम तुम नहीं नहीं तुम दो तुम है कर रहे हो तुम दो दिनों तक कोमों में थे चाहो तुम तो दॉक्टर से पूचलो डॉक्टर डॉक्टर आप यहां क्यों आए हैं आपको गैरी चोट लगने से सीवियर हेड इंजुरी आई है यू वेर इन कोमा फर मोर दर फॉर्टी एट आवर्स यू नौ मैंडम प्लीज टेक कियर आफ यू कि अर्या मैंने मास इस बारे में नहीं बताया क्योंकि वह घबरा जाएंगी ना तुम भी उने कुछ मत बताना अच्छा अर्या स्वाथी की केस का जज्जमेंट आने वाला है तुमको जाप आओगे या नहीं हाँ आए अब चेकरवर्थी हर टास्क में तुम्हें पैसे मिलते रहेंगे अच्छा टागेट का फर्स टेप तुम्हें कंप्लीट कर लिया तुम्हें फ्लैट किर्ट दिया है आज तुम्हें देने वाला हूँ सेकेंड टास्क इस कहर में कोई तो है जो मुझे फॉलो कर रहा है अर्या अमुर्था तुम कितने स्टेप्स उपर चड़पाऊगे यह तुम पर ही निर्बर यही इंटास्ट का उदेश है ताके खान को जानते हो मेरे पास कोई आप्शन नहीं है मुझे कुछ भी करके यह किस जीता ही होगा हम सभी ने डॉप्टर राजकुमार का वीडियो देख क्योंकि तुम पैसों के बका सुर हो हर आदमी की लाइफ में दो आप्शन्स होते हैं गुडबाई सुनिया अर्या अगर आपके घर की किसी महिला के साथ ऐसा हुआ होता तब भी आप यह केस लड़ते हैं अर्या तुम है असा तो नहीं लग रहा कि तुम गलत कर रहे हूं आप मैंसे कोई झाते हैं क्या है नो आर्गंध मैंट यूहाना डिफेंस डिफेंस आप कुछ गाहना छाते हैं क्या ये氏 जिएर आउनर इन्होंने कोई गलती नहीं की है और इन्हें पूरी तरह से न्याय मिलना चाहिए मैं बस इतना ही आपसे कहना चाहता हूँ That's all your honor अभी तक न्यायले के सामने पेश किये गए सबूत और गवाहों के आधार पर तिलक नाम के व्यक्ति जिस पर स्वाती नाम की लड़की के साथ इक्षा विरुद बलातकार करने का आरोप था लेकिन तमाम गवाहों और सबूतों पर ध्यान देने के बाद अदालत इस निर्णे पर पहुँचती है कि तिलक नाम का व्यक्ति पूरी तड़ा से निर्दोश है प्रोसिक्यूशन के वकील कुछ भी साबित नहीं कर पाए है इसलिए ये अदालत तिलक को इस मामले में 22 बरी करती है और उसे तदकाल रिहा करने का हुकम सुनाती है आर्या तुमने जो भी बताया है ये सपना है मुझे सच में यकीन नहीं हो रहा basically एक आदमी सपने में आता है तो उसे कभी जिंदेगी में देखा होगा at least उसके फोटो दो देखी होगी लेकिन मैंने तो उस आदमी को कभी देखा भी नहीं है वो भगबान जैसा इनसान सपने में आया कंसर्ट किया मुझे मुझे विश्वास नहीं हो रहा है उसकी वज़े से मैंने अपना फ्यूचर देख लिया एक आदमी आया उसे जिन्देगी में कभी देखा नहीं उन्होंने मुझे फ्यूचर बताया इसका क्या मतलब है उनका और मेरा क्या कनेक्शन हो सपता है आया तुम्हारी सपने में आया वो काले घुंगाले बालो वाला मैनेचर कहीं बहुत नहीं है अलो, आपने जो केस लिया था उसे आप जीद गया गया जीद गया है तो मेरा बॉस इंप्रेस हो गया है तो मुझे लीगल अड्वाइजर बनाने का फैसला कर लिया है आया यहूँ आया यहूँ आया यहूँ तो मुझे तुम्हारे बॉस से मिलना चाहिए येस शर्टिनली यह वन आवर टाइम टो मुझे तो मुझे ले जके लिए टो मुझे तो मुझे यहूँ कि अजित के लिए कि अजिता है कि अज़न पॉटत्यू ख्वाइब शहतूँ तो मैं पौनषण कुछ। कम इन बधर एंक चक्रवर्थी चक्रवर्थी, आप है डोंट वस्त मैं ताइम मैं तुम्हें एक important case देना चाहता हूँ. सबसे suitable advocate तुम्हें लगे. तो वो, जाकिर खान का case है क्या? आदना पड़ेगा Mr. Aria. कोर्ट से तुम सारी बाते जानकरी यहाँ पर आयो मेरे पास. That's why I like you. You see, you have two options. You have two options. Number one is finance, and second is females. Choice is yours. यह case में लेता हूँ, sir. You don't have to worry. पैसे कोई सेलेक्ट करोगे ना चानता था. Good luck. Take it. See you. हमारे समाद दाता के आधार पर बलात करके मामले में एक नया खुलासा सामने आया है. उस मामले में रिया हुएते लग उस अपराद में लिप्त है. इस विशे में पुलिस नए सिरे से सोच रही है और उसे इस प्रकरण में दोश ही माना जा रहा है. क्योंकि उसका एक और वीडियो है जो किसी अंचान व्यक्ती ने हमारे न्यूस चैनल को भेजा है. उसे देखने के बाद ये साबित हो जाता है कि वो अपरादी है. और इसमें स्वापी नाम की लड़की पुरी तरह से निर्दोश है. एक अग्यात व्यक्ती ने हमारे न्यूस चैनल को एक वीडियो भेजा है जिससे इस केस के अंदर एक नया मोड आ गया है. नेक्स टाइम उसके घर में जाके रेप करूँगा तब उसे समझ में आएगा. जानते हो ना मुझे. याद रखना. तुम जाओ यहां से. मैं जानता हूँ. आर्या, तेलक अक्सिदेंट में मारा गया है. ये तुम जानते हो क्या? जानता हूँ. जानता हूँ. माँ, केस फाइल कहा है? मेरी कबाट में ही रखी हुई है. मेरी कर्सक्पर जानते हुई निसम्य कर्साओ कर्सेust... जानत ऍूसमा से. याद ने प्सक्राण हुई अक्यार वैसके शैए. यह मेरे पापा है यह कहां मिलेंगे मा इनको मरे हुए पचीस साल हुए एक नीच इंसान थे पैसा पैसा सोच कर इंसानियत पूरी तरह से मर चुकी थी इनकी यही वज़े थी कि मैंने इनके बारे में आज तर तुम्हें कभी कुछ नहीं बताया इस इस माइफ प्लेस मतलब माइफ प्लेस तुम्हें कभी भी मुझसे मिलने की इच्छा हो तो यहां पर आजाए माने ऐसा कहा था कि वो एक अक्सिडेंट में मारी गए थे हार याप आएम यूर एफ मतलब फादर तुम्हें इस बात पर बहुत आश्चर हो रहा होगा ना तुम्हारी जिंदीगी में क्यू आया तुमसे क्या क्या करवाये इससे तुम्हें बहुत कन्फूजन हो रहा होगा मैं भी तुम्हारी तरह एक लॉयर हुए पैसो के पीछे मैं भी भागता रहा जहां तुम खड़े हो वही से मुझे भी धक्का दे कर मार दिया लिया पैसो के पीछे भागकर इंसानियत को भूल कर मैं तुमसे और तुम्हारी मा से धूर हो गया मैंने सोचा था कि मेरा बेटा अच्छा रस्ता चुनकर जियेगा लेकिन तुमने मेरे ही रास्ते को चुना स्वाती का केस तिलक की दोस्ती सब में पैसा ही तुम्हें बड़ा लगा हर टास्क में मैं तुम्हें एक सबक देना चाहता था किसी भी व्यक्ती में अगर मा बाप भाई देश देश भक्ती प्यार मान सम्मान ये सब चीज़ें न रहे तो इतिहास में उसकी कोई जगह नहीं और नहीं वो कभी आगे बढ़ सकता है आपने मुझसे ये टास्क क्यों करवाए ये मेरी समझ में नहीं आया तुम गलत रास्ते पर जा रहे थे और इसलिए तुम्हारे सपनों में आकर मैंने तुम्हे तुम्हारा फ्यूचर दिखाया मेरी सोच से कहीं अधिक अच्छी तरह तुमने तिलक केस को हैंडल किया तिलक का केस अगर मैं ड्रॉप करता तो वो किसी और लैयर को पगड़ता स्वातिय और उसके परिवार को कभी भी न्याय नहीं मिलता इसलिए मुझे ये सब करना पड़ा जाकिर खान केस तुमने छोड़ दिया है न? येस वेरि गुड़ जिंदगी बहुत मुल्लेवान चीज ए और मैं सोचता हूँ कि तुम्हें ये समझ में आ गया होगा पापा अगर आप नहीं होते तो मैं समझ नहीं पाता आपने मुझे नहीं जिंदगी दी है पापा ये लिए बेस टाड़ी फोरेवर अमरीता को उस घर में कुछ दिखाई दे रहा था कुछ आवाज सुनाई दे रही थी ऐसा वो कहती थी उस समय मैं समझ नहीं पाया लेकिन ऐसा क्यूं हुआ ये मुझे अभी समझ में आ रहा है अपने पैसों के नशे में तुम उसे ताज महल समझ रहे हो ताज महल कोई महल नहीं एक समाधी है जितना भी प्यार करने वाले क्यों नहों अगर वो ताज महल बनवाएंगे तो वो समाधी ही रहे पैसों के पीछे भागो मत वक्त आने पर वो खुद तुम्हारे पास आए ये बात गांट बाता